सुबह दस बजे से लेकर ग्यारह बजे के बीच में उपस्थित हूं आप सबके सामने। आज जिनकी kundli लेकर के आया हूं इनका नाम है अशोक और यह है हिसार हरियाणा से। शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम। कहीं नहीं जाना है, बिल्कुल बन के रहिएगा। पर कार्यक्रम के आरंभ में आपको जैसे कि मैं बताता हूं Manusmriti की बात। भगवान मनु ने अपने आदि granth Manusmriti को कहा है कि यह सिर्फ ब्राह्मणों के द्वारा ही पढ़ाया जा सकता है। याद रखिए, मैंने पढ़ाने की बात की है। इसका अध्ययन और अध्यापन ब्राह्मण करे। सिर्फ अध्ययन ब्राह्मण के अतिरिक्त क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र अध्ययन करेंगे, पर पढ़ा नहीं सकते। मतलब अध्यापन का काम सिर्फ ब्राह्मणों के पास है। ब्राह्मण ही इस granth को पढ़ और पढ़ा सकता है। इसके अतिरिक्त बाकी जितने हैं वो सिर्फ पढ़ सकते हैं, पढ़ा नहीं सकते। दूसरा, वो ब्राह्मण जो श्रोत्रिय हो और उसमें भी जिसके सारे संस्कार बिल्कुल ही आ, वक्त पे हुए हों, इधर उधर ना हुए हों, संस्कार जन्य है, संस्कार से सुरक्षित है, यज्ञोपवीत, नामकरण, चूड़ाकरण आदि समावर्तन जितने भी संस्कार हैं वो सब समय पे हुए हो, नहीं तो वो अनुपनीत हो जाता है, फिर वो नहीं पढ़ सकता। अब आइए आपको मैं इनकी kundli पे लेके आता हूं। सबसे पहले इनकी kundli का पंचांग। चैत्र माह में जन्मे हैं, इस वजह से थोड़ी गर्मी रहेगी। उत्तरायण में है, इस वजह से भी गर्मी रहेगी और व्यग्रता भी रहेगी। वसंत ऋतु शुक्ल पक्ष के दसवीं तिथि के एक चंद्रमा व्यक्ति को sarkari naukri का योग लगाएंगे। सोमवार के जन्मे होने से झगड़ालू वस्तुतः नहीं है, नेचर वाइज झगड़ालू नहीं है। थोड़ी घबराहट, थोड़ी जल्दबाजी ये मौसम के कारण हुआ है, ऋतु के कारण। आश्लेषा नक्षत्र में जन्मे हैं, इस वजह से काम थोड़ा रुकेगा आरंभ में, बाद में जाकर के सफल भी होगा। तैतिलकरण ठीक है। ब्राह्मण वर्ण और राक्षस गण के होने के कारण व्यक्ति को अपने जीवन में कम से कम सात्विकता बरतनी है और सात्विकता का पालन भी करना है। जीवन को श्रेष्ठ बनाने के लिए आप कितनी कोशिश कर रहे हैं यह आपके भोजन पे निर्भर करेगा, समाज पे निर्भर करेगा, आपके आसन पे और आपके दिनचर्या पे निवन वो निर्भर करेगा। अब ये kundli कर्क लग्न की है। लग्न के अधिपति लग्न में ही बैठे हैं nich ke mangal के साथ। कर्क लग्न की kundli के लिए अगर mangal nich के भी बैठेंगे तो कमजोर नहीं होंगे। वो योग कारक ग्रह है, सर्वाधिक मजबूत ग्रह होता है। लग्न में बैठे हैं, lagnesh ही उनका nich bhang कर रहे हैं। स्वास्थ्य में थोड़ी बहुत समस्या पेट से बनती है, अगर वो ना हो तो ठीक है, अन्यथा उसका ख्याल रखना होगा। वैसे आपका रिसर्च क्षेत्र बहुत अच्छा है, इस वजह से ये kundli पढ़ने पढ़ाने के मामले में बहुत आगे रहेगी। विदेश भाव, विदेश गमन, तीर्थ यात्रा और घूम फिर करके काम करना, ये kundli में योग बड़े अच्छे बनेंगे। एकादशवां भाव जन्म kundli में अष्टम में बैठा है, उच्चाभिलाषी शनि के संग, आयु बहुत अच्छी, आरंभ में कम पैसों पे नौकरी करने का योग, बाद में चल करके बहुत बढ़िया। विपरीत rajyog जन्म kundli में इस kundli में नहीं बना है। बारहवें भाव के साथ साथ तृतीय भाव के अधिपति होते हैं बुध। इस kundli के लिए दो अच्छे भावों के अधिपति नहीं होने के बावजूद भी इस kundli में धन भाव के अधिपति के साथ बैठे हैं नवम भाव में, तो व्यक्ति चरित्रहीन नहीं है, बुद्धिमान है, ज्ञानी है, गुणी है, संपन्न है और तार्किक है। इसके अतिरिक्त उसके पास धर्म को समझने की ताकत है, अपनी बातों को आसानी से और सब तक आसानी से पहुंचाने की कैपेसिटी है और साथ ही साथ उसके पास तर्क क्षमता भी है। आयु बहुत अच्छी है, रोग पेट का हो सकता है, जननांग प्रभावित हो सकता है, नाभि का क्षेत्र प्रभावित हो सकता है, वात जनित समस्या ना हो इसका ख्याल रखना चाहिए। rahu चतुर्थ भाव में बैठ करके शनि और शुक्र दोनों को देख रहे हैं, इस वजह से आलस्य, प्रमाद और मानसिक व्यग्रता और थकान, अनिद्रा की समस्या न हो, इसका भी ध्यान रखना चाहिए। चतुर्थ के rahu माता के साथ संबंधों को तो मजबूती देंगे, तुला के बैठे हैं, खराब नहीं है। उसका अधिपति अष्टम में बैठा है शनि के साथ, इस वजह से नौकरी के योग बनेंगे, परंतु मेहनत करने के बाद। वैसे आपकी kundli में चंद्रमा बहुत संतुलित है। दशम स्थान में, आ, पंचम स्थान में अकेले गुरु वृश्चिक के हैं, पेट का रोग ना हो और संतान उत्पत्ति में दिक्कत ना हो, क्योंकि शुक्र भी शनि के संग अष्टम भाव में rahu से दृष्ट, इस कारण से विवाह और दाम्पत्य कमजोर ना हो, इसका ध्यान रखना चाहिए। गुरु पंचम भाव में अकेले हैं, ज्ञान पक्ष बहुत अच्छा रहेगा, पर संतति उत्पत्ति में दिक्कत हो सकती है। navmansh kundli में भी पंचम भाव mangal गुरु rahu और बुध के संपर्क में है। बहुत सारे ग्रहों के प्रभाव के कारण पंचम भाव बलवान भी होगा और कमजोर भी होगा, जिसके कारण कई बार उसमें कंफ्यूजन भी बढ़ेगी। यहां पे बातचीत कम ना हो, बातचीत बंद मत करिएगा पार्टनर के साथ, और चतुर्थ स्थान में चंद्रमा का बैठना निश्चित रूप से लाभकारी योग बनेगा। धन भाव के अधिपति का जन्म kundli में भाग्य में जाना धनवान योग, तृतीय भाव के अधिपति का तृतीय को देखना, अपनी राशि को देख रहे हैं तो ठीक होगा, पर dharm का लाभ थोड़ा कम होगा, भाग्य का लाभ भी थोड़ा कम है। इस वजह से अपने पितरों की पूजा, माता पिता के साथ संबंध अच्छे और कम से कम गणेश जी की पूजा आवश्यक होगी। चतुर्थ स्थान के अधिपति अष्टम में कुहू योग, पिता के साथ संबंध खराब ना हो, आपके पुत्र के साथ आपका संबंध खराब ना हो, और साथ ही साथ चल अचल संपत्ति बनाने में आपको दिक्कत ना हो, ऐसा भी देखना होगा। पंचम भाव बहुत बढ़िया बना है, नीच के हैं, nichbhang है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। गुरु से दृष्ट हैं चंद्रमा और mangal दोनों, इसे अच्छी बात कह सकता हूं। अकेले हैं, ठीक नहीं है, भाव नाश करेंगे, कष्ट होगा और संतान उत्पत्ति में वैसे बुद्धिमान और प्रोफेसर योग बना हुआ है। नैतिकता का कोई कमजोर होना इस kundli में बिल्कुल भी नहीं है। व्यक्ति मोरालिटी, व्यक्ति की मोरालिटी बहुत अच्छी है और वो निर्विवाद रहना चाहता है।
छठवें भाव की स्थिति पंचम भाव में, अंक कम मिले परीक्षाओं में, मेहनत करने के बाद अंक ज्यादा मिलता है और बहुत मेहनत करनी पड़ती है, ऐसा भी होता है। वैसे गुरु की दृष्टि इस भाव के लिए बहुत अच्छी नहीं है, इस भाव के लिए बहुत अच्छी है। लग्न को, व्यक्तित्व को और व्यक्ति के स्वभाव को, चिंतन को और गंभीरता को बहुत ही ज्यादा सकारात्मक बनाते हैं। स्वास्थ्य, आयु और दृष्टिकोण, इसके साथ साथ व्यक्ति के जीवन में धर्म और बड़ों का आशीर्वाद और साथ ही साथ भाग्य का लाभ और चिंतन की प्रक्रिया बहुत अच्छी और शुद्ध होती है। सातवें भाव के अधिपति के साथ साथ अष्टम भाव के अधिपति शनि इस kundli के लिए मारक होते हैं। कर्क लग्न की kundli के लिए गुरु, mangal और कम से कम सूर्य बहुत अच्छे होते हैं। सूर्य यहाँ पे मारक भाव के अधिपति हैं और जन्म kundli में बुध के साथ बैठे हैं, इस वजह से, और उस पे गुरु की दृष्टि है। एकमात्र गुरु की दृष्टि से कुछ अच्छाइयां तो अवश्य मिल जाएंगी, पर धन भाव के अधिपति का बारहवें भाव से संबंध भाग्य भाव को विदेश यात्रा, बाहर जाना, जन्मस्थान से दूर नौकरी देना आदि आदि चीजें दिखा देते हैं और धन बचाने में दिक्कत भी होती है। सप्तम और अष्टम भाव के अधिपति का अष्टम में जाना शुक्र के संग दाम्पत्य कमजोर नहीं है प्रथम दृष्टया, क्योंकि सप्तम के कारक सप्तम के अधिपति के साथ अष्टम भाव में बैठे हैं तो ससुराल से व्यक्ति को आदर बहुत मिले और धनवान भी होता है, पर पत्नी थोड़ी कठोर और कलुषित हो जाती है। उनका दर्शन अच्छा रहे, इस वजह से गुरु यहां नीच के हैं, nichbhang यहां भी हुआ है, चंद्रमा ठीक है, पर केंद्र के तीन घर खाली हैं। नवम भाव में शनि बैठे हैं और यहां के अधिपति जन्म kundli में शुक्र अष्टम में बैठे हैं, पर vargottam है। इस वजह से मैं समझता हूं कि पहले वो विपरीत स्थिति बनाएंगे, फिर जाकर के कुछ अच्छा करेंगे। पर एक बात बता दूं, अगर हो सके तो देवी दुर्गा जी के मंदिर का दर्शन, जो शक्ति की अधिष्ठात्री हैं, उनका दर्शन अवश्य ही आपके जीवन को फा-, फायदा पहुंचाएगा। यहां पे ठीक स्थिति बनी है, रिसर्च लेवल बहुत अच्छा होगा, समझने की शक्ति बहुत अच्छी है, डीप थॉट बहुत अच्छा रहेगा, क्रिएटिविटी बहुत बढ़िया रहेगी, बुद्धिमान और तर्क आपके जीवन से कभी जाएगा नहीं और हमेशा युवा व्यक्ति दिखता रहता है। नवम भाव जन्म kundli में बहुत अच्छा है। त्रिकोण का या त्रित्रिकोण का अधिपति अगर त्रिकोण में बैठ जाए बहुत अच्छा है। लग्न पे गुरु की दृष्टि, नवम पे गुरु की दृष्टि और देख रहे हैं अपनी राशि को, यो यो भावो स्वामी दृष्टो युतोवा का सिद्धांत। आपकी kundli में नवम भाव बहुत बलवान है, अष्टम भाव भी बहुत बढ़ी-, बढ़िया बना है। इस वजह से अचानक से बहुत सारी चीजें प्राप्त होती हैं, सोचने समझने की ताकत विकसित होती है, तार्किकता बढ़ती है और गंभीर चिंतन में व्यक्ति उतरता है। बहुत ही ज्यादा पॉलिटिकल होता है, डीप थॉट में बहुत उसको आनंद आता है, चीजों को समझने की शक्ति होती है और बहुत ही ज्यादा स्किल वाला होता है। नवम भाव बहुत अच्छा है। दशम भाव करियर को आरंभ में दिक्कत हो, दिक्कत हो, दिक्कत हो और छोटे मोटे पैसे पे गुजर बसर जीवन के आरंभ में करना पड़ता है। अड़तालीसवें वर्ष के बाद व्यक्ति को एक स्थायी इनकम का और भी नया दौर शुरू होता है। इसके अतिरिक्त आपकी kundli में अश्विनी नक्षत्र, पुष्य नक्षत्र और रेवती, इसके अतिरिक्त श्रवण, रोहिणी और उत्तरा फाल्गुनी और उत्तराषाढ़ा, ये नक्षत्र अच्छे हैं। दिन इस kundli के लिए मंगलवार का बहुत अच्छा रहेगा। दिशा इस kundli के लिए पश्चिम और उत्तर बहुत अच्छी रहेगी। इस kundli में व्यक्ति के वाम क्षेत्र, जो शरीर का बायां हिस्सा होता है, वो ज्यादा एक्टिव होता है और वो निश्चित रूप से इमोशनल है, सेंटिमेंटल है। चीजों की सुरक्षा करना, चीजों से कनेक्शन में रहना, लोगों को जोड़ना, बातों को समझना, दूसरे की भावनाओं की कद्र करना और प्रेम पाश में बंधे रहना, ये kundli के लिए सामान्य बात होती है। पश्चिम दिशा और चंद्रमा की दिशा आपको हमेशा ही यात्रा करने से पहले देख लेनी चाहिए। अगर वो सामने और उत्तर, सामने और दाहिने पड़ते हो तो बहुत अच्छा होगा। ये kundli कर्क लग्न की है, भगवान चंद्रमा बहुत अच्छे बैठे हैं, गुरु mangal का प्रभाव लग्न पे है, मैं इसे खराब नहीं कहूंगा। दशम भाव के बाद एकादशवां जन्म kundli में दशम भाव के अधिपति का लग्न में बैठना, व्यक्ति अपने पैर पर जल्दी खड़ा होना चाहता है, अव्यवस्थित नहीं रहना चाहता है, चीजों को सलीके से रखना चाहता है। और वैसे भी आपकी kundli में व्यापारिक kundli है, आप अगर चाहें तो व्यापार तो बाद में भी कर सकते हैं, पर पहले आपको नौकरी की पूरी कोशिश कर लेनी चाहिए। वैसे आपकी kundli में शुक्र और गुरु का संबंध बहुत अच्छा नहीं है, पर शनि ने गुरु को देखा है, शनि की दृष्टि यहां पे है, मेहनत करेंगे तो निश्चित रूप से नौकरी मिल सकती है। संपूर्णतया तो नहीं, पर 70 से 80% इस kundli में नौकरी के बहुत अच्छे योग बने हैं। बारहवां भाव जन्म kundli में खराब नहीं है, नीच का नहीं होता तो आपको ऋण में नहीं रखता। ऋण किसी का भी लीजिएगा, जल्दी चुका दीजिएगा, देने की कोशिश बिल्कुल भी मत करिएगा। शनि rahu केतु का प्रभाव अष्टम भाव पे है, इस वजह से यात्रा में पॉकेट मारों से, पहाड़ों में, जंगलों में, नदियों में, झरनों में, समुद्र के किनारे और छोटी मोटी चोरियों से आपको नुकसान हो सकता है। लग्न के अधिपति का पंचम में नीच का होना, देर से पर सफल हो जाए। शुक्र चंद्रमा के साथ mangal का बैठना, व्यापारिक दृष्टिकोण भी इस kundli का होगा और आपकी पत्नी के साथ भी आप कारोबार में जा सकते हैं। बुध का धन भाव में बैठना निश्चित रूप से धन देगा और बचाने की प्रवृत्ति भी रहेगी और व्यक्ति कंजूस प्रवृत्ति का भी हो जाता है। गुरु का दशम स्थान में बैठ करके जन्म kundli में बुध को देखना, ये कई बार व्यक्ति को संतुलित और श्रेष्ठ जगहों से धन कमाने की योग्यता पे लेके जाता है। आप अपनी मेहनत के बल पे अपने संपूर्ण मानसिक दक्षता को पूरा करेंगे और निश्चित रूप से व्यक्ति की kundli में गुरु की दशा, mangal की दशा, इसके अतिरिक्त जन्म kundli में चंद्रमा की दशा और साथ ही साथ कुछ हद तक शनि की दशा बहुत अच्छी रहेगी। कोई भी काम करना हो, गुरु और शुक्र और चंद्रमा, ये दशाएं आपके लिए लाभदायक होंगी। विवाह अगर कभी भी करना हो, और जैसा कि होगा, तो आपकी kundli में विवाह के योग जन्म kundli में बनेंगे 2025 के बाद जुलाई से। और वैसे गोचर के हिसाब से अगर अभी देखेंगे तो चंद्रमा से गुरु का गोचर अगले वर्षों तक बहुत अच्छा रहेगा। शनि का गोचर भी आपकी kundli में अभी ठीक जा रहा है।
वक्त के आधार पर अगर बात कहूं तो चंद्रमा और mangal का बैठना ठीक बैठा है, लग्न में बैठे हैं, chandra mangal योग है, गुरु का प्रभाव है, इसे और भी ठीक कहेंगे। धन योग कितने बने हैं तो लग्न के अधिपति का लग्न में बैठना, धन के अधिपति का भाग्य में जाना, तृतीय के अधिपति का तृतीय को देखना ठीक होगा, चतुर्थ के अधिपति का अष्टम में जाना ठीक नहीं है, पंचम के अधिपति का लग्न में जाना गुरु से दृष्ट बहुत अच्छा है, छठवें भाव के अधिपति का पंचम में आना थोड़े हद तक, कुछ हद तक ठीक, पर मेहनत करनी पड़ती है। सप्तम के अधिपति का अष्टम में जाना ससुराल से लाभ मिलता है, अष्टम के अधिपति का अष्टम में रहना बहुत सारी चीजें दे देते हैं। नवम भाव बहुत अच्छा है, धन योग है। दशम भाव ठीक बना है, महालक्ष्मीवान योग है। एकादशवां भाव दारिद्र दोष से पीड़ित करेगा, शुक्र की दशा को कई बार नुकसान से भी देखा जा सकता है। बारहवें भाव का प्रभाव कमजोर है, ऋण लीजिएगा दीजिएगा मत, इतनी सी बात है। अब क्या बताऊं और भी गहराई से समझते हैं। लग्न के अधिपति का नवम में जाना, पंचम में जाना dashmansh kundli के लिए ठीक होता है, पर वस्तुतः अगर वो नीच के हैं तो परेशान करेंगे। पर फिर भी जब दूसरे लेवल पे देखते हैं तो धन भाव के अधिपति का धन में बैठना, गुरु से दृष्ट होना, वापस घूम करके व्यक्ति के पास धन जो उसका है वो मिल जाएगा। इस वजह से बहुत ज्यादा घबराने की कोई आवश्यकता मैं महसूस नहीं करता हूं। यहां पे सूर्य के साथ केतु का और rahu का संपर्क आपके आत्मविश्वास को कभी-कभी डगमगाने के लिए काफी होगा, लेकिन मेहनत अवश्य ही लेंगे, लेकिन इसका परिणाम आपको अवश्य ही मिलेगा। इस वजह से मेहनत से कभी भी कमजोर मत होइएगा। इस भाव का अधिपति इसे यहां भी देख रहा है, इस भाव का अधिपति mangal उच्च का है, पराक्रम का परिणाम इस kundli में है। आप ये कभी भी शिकायत नहीं कर सकते कि मैं मेहनत करता हूं पर उसका परिणाम नहीं मिलता है, क्योंकि kundli ये चिल्ला करके बोल रही है। क्लियर है? दिन इस kundli के लिए सोमवार का बहुत अच्छा है, मंगलवार का भी बहुत अच्छा रहेगा। अंक इस kundli के लिए सात बहुत अच्छा है और वैसे पांच भी बहुत अच्छा रहेगा। इसके अतिरिक्त आपकी kundli में नक्षत्र मैंने बताया, राशियां बताई, आपकी kundli के हिसाब से वृश्चिक और मीन राशियां बहुत अच्छी रहेंगी। इसके साथ साथ आपको मैं बताऊं तो ग्रह पच्चीस प्रतिशत के साथ बलवान होंगे। सूर्य, चंद्रमा, mangal, बुध और गुरु पचास प्रतिशत के साथ, लेकिन आपको अनुभव देने वाले बनेंगे। इस वजह से बोलिएगा कम, सुनिएगा ज्यादा, देखिएगा कम और समझिएगा ज्यादा, देखिए ज्यादा, समझिए भी ज्यादा। दूसरा है कि जितना ज्यादा हो सके अपने अध्ययन को और भी ज्यादा बढ़ाने की आवश्यकता है और बहुत ज्यादा जल्दी जल्दी चंचल होने की आवश्यकता नहीं है। गुरु के बाद आपकी kundli में शुक्र और शनि थोड़े कमजोर हो रहे हैं अवस्थाओं के हिसाब से, इस वजह से उनको बल दीजिए। हनुमान चालीसा का पाठ, gita जी के अठारहवें अध्याय का पाठ, सूर्य को अर्घ, पीपल के वृक्ष की परिक्रमा और इसके अतिरिक्त हनुमान चालीसा का पाठ। वैसे आपकी kundli कर्क लग्न की है, बहुत ज्यादा परेशान अभी नहीं है। साथ ही साथ dashmansh kundli के आधार पे और ग्रहों के विभिन्न स्थितियों को देख करके डी सिक्सटी चार्ट वगैरह मैं देख रहा हूं तो सूर्य और शुक्र की स्थिति बहुत अच्छी बनेगी। इसके साथ साथ बता दूं तो आपकी kundli में विद्या भाव बहुत अच्छा बना है, संतान का सुख निश्चित रूप से आपकी kundli में होगा, करियर निश्चित रूप से आगे बढ़ेगा, पर आरंभ में दिक्कत होगी। अभी आप दिक्कत में हैं। दशाओं के क्रम में अगर बात कहूं तो अभी शुक्र की दशा है, इस वजह से भी आपको नुकसान थोड़ा बहुत हो सकता है, नुकसान है अभी, और इसमें ठीक होगा दो हज़ार पच्चीस के जुलाई से।
अभी दो वर्ष और, और उसके बाद आपको सूर्य की दशा में बहुत अच्छा लाभ होगा, जो आपको पिता से भी लाभ देगा, आपके भाग्य को भी ऊंचा करेगा और आपको स्थापित करेगा। चंद्रमा की दशा तो स्वतः आपकी kundli में अपनी है, इस वजह से चंद्रमा और mangal की दशा आपकी kundli में परेशान नहीं होगी, फिर भी बजरंगबली की पूजा अत्यंत आवश्यक होगी। रत्न के आधार पर अगर अभी कुछ पहनना चाहते हैं तो आप चंद्रमा और mangal में से कोई भी पहन सकते हैं, मतलब मूंगा और मोती, या तो दोनों धारण कर सकते हैं। पर अभी शुक्र की दशा है, इस वजह से चंद्रमा का रत्न ज्यादा फायदा करेगा मूंगा से। अगर क्रोध ज्यादा नहीं है तो मूंगा भी पहन सकते हैं, और नहीं तो आपकी kundli में गुरु भी पहन सकते हैं। वैसे कोई उसकी भी दिक्कत वाली बात नहीं, क्योंकि यहां पे भी उनका nich bhang हो रहा है और चंद्रमा हर जगह अच्छे बैठ रहे हैं पक्ष के बल से, तो अभी आपको सपोर्ट करेगा चंद्रमा का रत्न मोती चांदी में सवा सात रत्ती से ज्यादा भी ले सकते हैं। वैसे आपकी kundli के लग्न में चंद्रमा और mangal है, आपकी अवस्था बहुत अच्छी है क्योंकि अष्टम भाव बहुत ही ज्यादा बेहतर बना हुआ है। कुछ और पूछना होगा मुझे बता दीजिएगा। वैसे आपकी kundli नौकरी वाली है, पर इस वजह से भी आप कंफ्यूज हैं क्योंकि यहां का अधिपति वस्तुतः लग्न में है तो जल्दी खड़ा करना चाहता है अपने पैरों पे, स्वाभिमानी बनाना चाहता है, पर यहां पे केतु कंफ्यूज करते हैं और मानसिक विकलता देते हैं। इस वजह से जितनी जल्दी हो सके किसी भी एक पॉइंट पे पहुंचिए। पर अभी आपके पास नौकरी के लिए कम से कम मैं अगर कहूं तो 2028 के मार्च के बाद तक का समय है, आप लगातार फॉर्म भरते रहिएगा। पर 2025 के जुलाई के बाद एक ऑप्शन पे चले जाइएगा कि मुझे एक्चुअल में करना क्या है। नहीं होगा तो फिर खुद का काम करिएगा, प्राइवेट नौकरी मत करिएगा। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।